लकडी का कटोरा कहानी सुनिये दोस्तों, एक वृधव्यक्ती अपने बहु बेटे के यहां शहर रहने गया। उम्र के इस पड़ाव पर वह अत्यंत कमजोर हो चुका था, उसके हाथ कांपते थे और दिखाए भी कम देता था। वो एक छोटे से घर में रहते थे, पूरा परिवार और उसका चार वर्षिया पोता एक साथ डिनर टेबल पर खाना खाते थे। लेकिन वृधव होने के कारण उस व्यक्ती को खाने में बड़ी दिक्कत होती थी। कभी मटर के दाने उसकी चम्मच से निकल कर फर्ष पे बिखर जाते तो कभी हांत से दूद छालक कर मेजपोश पर गिर जाता। बहु बेटे एक दो दिन ये सब सहन करते रहे पर अब उन्हें अपने पिता की इस काम से चिद होने लगी। हमें इनका कुछ करना पड़ेगा लड़के ने कहा। बहु ने भी हां में हां मिलाए और बोली आखिर कब तक हम इनकी वजह से अपने खाने का मज़ा किरकिरा करते रहेंगे और हम इस तरह चीजों का नुकसान होते हुए भी नहीं देख सकते। अगले दिन जब खाने का वक्त हुआ तो बेटे ने एक पुरानी मेज को कमरे के कोने में लगा दिया। अब बुड़े पिता को वही अकेले बैठ कर अपना भोजन करना था। यहां तक कि उनके खाने के बर्तनों की जगह एक लकड़ी का कटोरा दे दिया गया था। ताकि अब और बर्तन ना तूट फूट सकें। बाकी लोग पहले की तरह ही आराम से बैठ कर खाते और जब कभी कभार उस बुजुर्ग की तरफ देखते तो उनकी आँखों में आंसु दिखाई देते। यह देखकर भी बहु बेटे का मन नहीं पिघलता, वो उनकी छोटी से छोटी गलती पर धेरों बाते सुना देते। वहाँ बैठा बालक भी यह सब बड़े ध्यान से देखता रहता और अपने में मस्त रहता। एक रात खाने से पहले उस छोटे बालक को उसके माता पिता ने जमीन पर बैठ कर कुछ करते हुए देखा, तुम क्या बना रहे हो। पिता ने पूछा, बच्चे ने मासूमियत के साथ उत्तर दिया, अरे मैं तो आप लोगों के लिए एक लकडी का कटोरा बना रहा हूँ, ताकि जब मैं बड़ा हो जाँ तो आप लोग इसमें खा सकें। और वह पुनह अपने काम में लग गया, पर इस बात का उसके माता पिता पर बहुत गहरा असर हुआ, उनके मुझ से एक भी शब्द नहीं निकला और आँखों से आंसू बहने लगे। वो दोनों बिना बोले ही समझ चुके थे कि अब उन्हें क्या करना है। उस रात वो अपने बुड़े पिता को वापस डिनर टेबल पर ले आए और फिर कभी उनके साथ अभाद्र व्यवाहार नहीं किया। दोस्तों, हम अकसर अपने बच्चों को नैतिक शिक्षा या मॉरल वाल्यूज देने की बात करते हैं पर हम ये भूल जाते हैं कि असल शिक्षा शब्दों में नहीं हमारे कर्म में छुपी होती है। अगर हम बच्चों को बस ये उबदेश देते रहे की बढ़ों का आदर करो, सबका सम्मान करो और खुद इसके उलट व्यवाहार करें तो बच्चा भी ऐसा ही करना सीखता है। इसलिए कभी भी अपने पेरेंट्स के साथ ऐसा व्यवाहार ना करें कि कल को आपकी संतान भी आपके लिए लकडी का कटोरा तयार करने लगे। लीज कहानी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर देना।